हेलो एवरीवन, आज हमारे किचन में बन रहा है काले चने और टमाटर और प्याज को यूज करके एक बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता, जिसे हम जब मन करे तब खा सकते हैं, चाहे वो ब्रेकफास्ट हो या मिड मील या इवनिंग स्नैक। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने किचन की तरफ चल करके। इस ब्रेकफास्ट को बनाने के लिए मेरे पास है प्याज, धनिया पत्ती, टमाटर, काला चना उबला हुआ और ये एक मेन इंग्रेडिएंट जिसे हम कहते हैं कोयला। इसी का प्रयोग करके हम आज हमारे नाश्ते को एक बहुत ही टेस्टी सा फ्लेवर देंगे। तो सबसे पहले मैंने गैस को जलाया और इन कोयले को गैस के ऊपर बर्न होने के लिए रख दिया है। अब हम वापस चलते हैं अपने प्लेटफॉर्म की ओर, जहाँ पे मैं अब टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेती हूँ। टमाटर में विटामिन सी होता है, जो कि हमारे काले चने में मौजूद आयरन को ऑब्जर्व करने में बहुत हेल्प करता है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि काला चना हाई अमाउंट ऑफ फाइबर के साथ होते हैं, जो हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल को लोअर करने में बहुत काम करते हैं। इनमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी ज़्यादा होती है काले चने में, जो डाइजेस्ट स्लोली होने के कारण हमारे ब्लड शुगर को भी रिड्यूस करते हैं। अब हमारा प्याज भी कट रहा है, इसे भी हम रफली चॉप कर लेंगे। सब्जियों की क्वांटिटी और साइज आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें और भी बहुत सारी वेजीज यूज कर सकते हैं और बहुत सारे मसाले भी यूज करके इसको एक अलग फ्लेवर दिया जा सकता है। पर मेरा इंटेंशन आज यही है कि मैं आपको ये दिखाऊं कि कम इंग्रेडिएंट्स में भी कितना टेस्टी और हेल्दी नाश्ता तैयार हो सकता है। तो हमारे इन सारे जो इंग्रेडिएंट्स हमारे रेडी है उनको हम मिक्स करते हैं एक बोल में। काले चने के बाद मैंने प्याज दे दिया, टमाटर दे दिया, अब दे दूंगी धनिया पत्ता। थोड़ा सा धनिया पत्ता मैंने गार्निशिंग के लिए रख लिया है और इसके बाद जाएगा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक के बाद मैं बस थोड़े से चिली फ्लेक्स का ही प्रयोग कर रही हूँ। अगर आपको लगे कि आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप इसमें बारीक काट के हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, भुना हुआ जीरा भी डाला जा सकता है और भी बहुत सारे फ्लेवर इसमें दिया जा सकता है। अगर हम इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालें तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मेरा इंटेंशन आज यही है कि मैं आपको मिनिमल इंग्रेडिएंट्स के साथ में ये रेसिपी बना करके दिखाऊं कि फिर भी ये बहुत टेस्टी बनने वाली है।
आप भी काले चने की इस प्रकार की कोई रेसिपी बनाते हो तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरी रेसिपी अगर आप ट्राई करते हो तो ये भी ज़रूर बताइएगा कि ये कैसी बनी है। तो अब हम चलते हैं अपना मेन काम की तरफ, जहां मैंने एक स्टील की प्लेट इस बॉल में रख दी है। हमारा गैस बर्नर अभी तक ऑन है, जहां पर हमारे कोयले जल रहे थे, उन कोयलों को मैं अब इस प्लेट में डाल देती हूँ। अब जब कोयले डल चुके हैं तो मैं थोड़े से घी का प्रयोग यहाँ पर इसको स्मोकी फ्लेवर देने के लिए करूँगी। आप चाहे तो सरसों का तेल का प्रयोग भी कर सकते हैं। देखिए कितना धुआं उठ गया। मैं इस ढक्कन को लगा के रख देती हूँ दस मिनट के लिए, ताकि यह स्मोक इसके अंदर ही चला रहे। अब देखिए दस मिनट बाद जब मैं खोल रही हूँ तो कितना स्मोकी अभी भी है, लेकिन इस स्मोक ने हमारी इस रेसिपी को एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर दे दिया है और यही फ्लेवर जो है वो इस रेसिपी की जान है। तो अब चलिए हम कर लेते हैं अपनी इस रेसिपी की प्लेटिंग और फिर करते हैं इंजॉय इसको। फ्रेंड्स, एक टिप मैं यहाँ पे देना चाहूँगी कि अगर आपके घर में कोयला अवेलेबल ना हो तो जहाँ कहीं कपड़ों पर आयरन होती है वहाँ यह आसानी से मिल जाता है।
The sole intention of this channel is to shift you from an unhealthy lifestyle to a healthy one. मेरे इस मिशन में मेरा साथ देने के लिए मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड नोटिफिकेशन बेल ऑन करने के बाद ऑल का बटन भी ज़रूर प्रेस करिएगा। And that is completely free.
फिर मिलेंगे। बाय बाय। जय जिनेंद्र।